स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल परमलेक्ट्रोनिक्स में तो चलिए आज हम जो अगला टॉपिक तो जैसे हम टेक्निकल टॉपिक डिसक्स करते रहते हैं और फिर से आज कुछ कुछ जॉब्स के रिगार्डिंग हम कुछ डिसकस करेंगे कि जैसे कोई कंपनी जहां रिक्वीटर्स होते हैं जब रिक्विट्मेंट के लिए आते हैं तो कौन सी चीजें जो हैं वह अपने इंप्लॉई में देखना चाते ह। इसको दमाग में रखते हुए क्यूंट करते ह कुछ चीज करने के बाद जो इंडियायन रिक्वालिटी जो की स़च करते हैं तो यह सिट्सक्राइब हर कोई रिक्वाइब होता है अपने केंडिडेट में देखना चाहता है तो एक एक करके हम डिसक्स करते हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब करते हैं तो वैसे वर्क करते थे तो क्या करते थे मैनुली काम करते थे आज की डेट में हर कोई डे टुडे वर्क के बिहाब पर चल ला है चाहिए वह बेसिक्स की बात हों का जाहिए जिसमें आप्लिकेशन से जाहें एक्सलों और जैसे कोई ऐसे जो की डेली वर्ग में कंप्विटर लिट्रेसी जो है बहुत ज्यादा रिक्वार्मेंट है अगर कंप्विटर लिट्रेसी नहीं होगी तो हो रिक्विट्मेंट में जो लोग सोते हैं कि जाहें की जॉब जिएसे आप जायर हो रहती है जाहें रहती हैं जाहें चाहें वह इंट्रपर्सनल स्किल्स हो चाहें कंपनी की तरफ आपकी आपकी ओनेस्टी लोयलिटी तो जैसे आप के लिए जाते हैं तो रिक्वाइट करते हैं कि पर्टिकुलर परसन ऐसे कुशनिंग होती है कि वह कितना जैसे अपने परती भी कितना हो लायल है यहां कंपनी के परती में होगा कि नहीं जो है रहती है है कि एक गूड ऑनेस्ट एंड लायल परसन जो होना चाहिए और इन कंपनी को अगर मुसीबर टाइम में वह एक स्लूशन प्रोवाइड करके दे कंपनी को और उस मुसीबर से निकाल सके कि अगर क्रेटिविटी इसे वेरी माच यूसफुल टूल टू कंपीट इन टूडेस वर्ल्ड तो आज की डेट में जो टूडेस वर्ल्ड है आपको पता ही हर फील्ड में चले जाहिए हर एक कोई कंपिक्टेटर आपको मार्केट में मिलेगा तो वही ठीक हैगा जो अपनी क कर आएगा तो आप पर्टिकुलर परसन शुट भी फ्री टू शेर इस वीव इन दा मेटिंग्स ग्रूप डिसकर्शन अगर कोई मार्केटिंग यहां सेल्स की जो है टॉर्गेट से उसको चीव करना है तो वह विद्धी हेल्प आफ क्रेटिव आइडिया इनोविटिव आ हम फ्रेशर हैं तो हम हमें कई बार किसी चीज़ का स्पीरियंस तो है नहीं तो इसके लिए पॉइंट आता है कि जैसे आप कोई प्रोफेशनल लेगी चाहें बीटेक हो जाएं कोई होटल मेंडिमेट कई ऐसे प्रोफेशनल कोर्स हैं जहां पर आपके समेस्टर के दौरान अग्रा समेस्टर के बीच कुछ टाइं बचता ऑगी में कुछ ट्रेनिंग होती है जिसमें आप अडिस का सब्राइत हो कर सकते हो और आप जैसे आप पर यह जाते हो तो आपको आपको थे को उसकी को भी प्रेशर यूज़ कर सकते हैं और देखिया हर को इंप्लायर कहता है कि इसके पास अगर पर्टिकुलर फिल्ड में किसी को हायर कर रहा है तो अगें कंपेटिटिव वर्ल्ड में जो वह है अच्छी पकड़ बना पाएंगे अच्छा प्रफॉर्म कर पाएंगे प्राब्लम सॉल्विंग एक बहुत अच्छी और रिक्वार्ड कुलिटी अगर किसी पर्टिकुलर इंप्लॉई को कोई पर्टिकुलर प्राब्लम जैसे मालीज जीन में आ जाती है जहां मार्केटिव में आ जाती है उसका कोई हल नहीं डूण ना था तो तो वैरी मच बीग प्राब्लम तो उसको उसको ऐसी कोई आइडिया ऐसे कोई सुलूशन जुरू लेकर आना चाहिए कि इसको कैसे जो है सॉल किया रहे है इसको वह विद्धी हल्प आप क्रेटिव आइडिया से अपने इसकर सकता है और जो अपने बैक्रांड आपने जो नॉड़ज है उसके पता हो कि आज की तरीक में वर्ड में क्या चलना है तभी आप कोई पर्टिकुलर प्रॉब्लम का भी हल उसी तरीके से निगाल सकते होगी अगर आपको कोई चीज की नॉलज होगी उसके रिगार्डिंग कोई सॉल्व कर पाऊगे सिक्स्वान इस प्रफेशनल बेर वैरे म इसी कोई चीनी नहीं फिर भी अगर जैसे आप कहीं कोई कंपनी में अपर लेवल में जान लोगर में कोई परजेक्ट के रिगार्डिंग आइंफोर्मिशन जाते हैं मेल के दूरू होती है मेल लिखना ना चाहिए में प्रफेशनल एथिक्स होते हैं वह आपको जुरूर अपने काम में आपके होने चाहिए आपकी जाहें ड्राइस के रिगार्डिंग हो क्या पहनते कैसे बहुत करते हैं टेलीफॉनिकली जहां मैसेज के तूरू जाए जो जो भी है किसी प्रजेक्ट को सेंद किया आपको मेंबर हो जा लीडर हो आपके प्रफेशनल बहेवियर जरा खुआ तो साथी हैं हर कोई इंडियन रहुत हैं कि इस है रहे क्वालिटींग खुड़ चेंप के उपर जो फाइनल यजर नहीं के जहां सोच रहे हैं तो उसको इन चीजों को जरूर में ध्यान में रखना होगा और तभी वह अच्छे से कंपनी में जो इंटर्व्यू से जाब को ग्रैब कर सकते हैं तो यह क्वालिटी इनको जरूर ध्यान में रखने चाहिए तो यह था मारा आज का डॉप वही का परम लेक्ट्रॉनिक्स चै थैंक यू वेरी मुच